वेल्कम टो क्लास नमबर 99 अप दे चेप्टर प्रोग्रामिंग इूजिंग सी प्लस प्लस तो आज के क्लास का हमारा डिस्कुशन का टॉपिक है ओपनिंग एनड टॉजिंग एफटी प्लस प्लस प्रोग्राम को यूज करके हम कैसे फाइल ओपन कर सकते हैं और एक फाइल को क्यों बढ़ती है कि अगर कोई सी प्लस प्लस प्रोग्राम हम कर रहे हैं वहां पर लांज साइज आप डाटा अगर हमें श्टोर करके रखना हो पॉमनेंटली ताकि बाद में जब चाहें तो क्या कर सकें उस डाटा को यूज कर सकते हैं तो आज हम देखेंगे कि कोई भी इसलिए इसलिए पहले हमें क्या क्या करना पड़ेगा एक फाइल को ओपन करना पड़ेगा अगर हम फाइल के पॉम में कुछ भी डाटा हमारे प्रोग्राम के तूरूश टोर करके रखना चाहते हैं तो तो आज के क्लास में हम देखेंगे कि how to open a file in C++ C++ programming languages करके हम कैसे एक file open कर सकते हैं okay so to read or enter data with file मतलब कोई files अगर कुछ data हम read करना चाहते हैं या फिर कोई file में कुछ data में एंटर करना चाहते हैं फिर store करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले हमें file को open करना पड़ता है okay so file को open कर सकते हैं कैसे तीन तरह के file stream classes हैं जैसे कि upstream upstream and extreme so upstream means word input file stream मतलब एक file में कुछ अगर input करना चाहते हैं मतलब file में कुछ data है उसको प्रोग्राम में लाके क्या करना चाहते हैं data को read करने के लिए उसको यूज कर सकते हैं तो चाहें हमें लिए करना हो राइटिंग ऑपरेशन करना हो फाइल तो हमें open करना पढ़ेगा ही तो इप फ्स्ट्रीम एप स्ट्रीम और ऑप स्ट्रीम सारे classes हमें क्या करते हैं एक particular file को open करने के लिए जो method ये फिर function चाहिए function हमें provide करते हैं on can करने के लिए और upstream यह जो दो है यह दो क्लासेश हमें प्रोवाइड करते हैं एक फाइल को ओपन करने के लिए हमें किस फाइल को ओपन करके किस तरह का क्या करने के लिए तो All these 3 objects मतलब जैसे कि upstream and upstream यह जो तीन अलग-अलग classes हैं तीनों क्लासेश के आपजिक्ट को यूज करके हम क्या कर सकते हैं एक पॉपन कर सकते हैं दो यह जो तीन ग्लासेश हैं स्ट्रेम एप्स्ट्रेम यह तिन क्लासेश के उपसेट को यूज करके हम क्या कर सकते हैं ओपन फॉंक्शन के थुरू एक पॉटिकुलर फाइल को ओपन कर सकते हैं C++ program में, तो syntax क्या है file को open करने का, open, उस file का नाम, जिस file के name को open करना चाहते हैं, उसकी बाद mode, कि file को हम किस mode में open करना चाहते हैं, writing mode में, या फिर सिर्फ reading mode में, किस mode में हम file को open करना चाहते हैं, उसको specify करेंगे इधर, ओके, तो यहाँ पे एक file अगर already पहले से created है, अलग बात है, अगर file already पहले से created नहीं है, तो यही open function को use करके हम जा कर सकता है, पहले file को create करेंगे, create करके फिर उसको open करेंगे, तो यहाँ पे मैंने एक file को open किया, मतलब अगर इस नाम का file पहले से है, तो open हो जाएगा, अगर इस नाम का file पहले से नहीं है तो पहले create होगा फिर open होगा तो इस नाम का फाइल अगर पहले से नहीं होगा तो create हो जाएगा sks file इस नाम से एक file create हो जाएगा और यह जो फाइल हमने create किया है किस mode के लिए iOS out मतलब input output stream out मतलब यह output stream की हिसाब से काम करेगा output stream की हिसाब से काम करेगा मतलब क्या जो भी हम प्रोग्राम में data को मतलब यूज करेंगे जो भी प्रोग्राम में data इस आउटपुट generate होगा उस data को हम file में अगर store करके रखना चाहते हैं लेके तो वहां पर जो file name था file denote करता है the name of the file which has to be opened जिस नाम से हम फाइल को open करना चाहते हैं उस file का नाम हमें define करता है कौन file name and mode क्या define करता है different type of modes to open a file एक file को open करने के लिए हम अलग अलग तरह के modes use करते हैं जैसे कि हम एक file को क्यों open करते हैं उसमें store किया डाटा को करने के लिए उपन कर सकते हैं उसमें writing operation करने के लिए उसको open कर सकते हैं पहले से कुछ data राइट है उस file के end से हम फिर से writing operation कुछ perform करना चाहते हैं उसके लिए file को open कर सकते हैं ऐसे different give operations के लिए फाइल को open कर सकते हैं किस और तरह कि पपॉरिशन के लिए हम फाइल को open कर रहे हैं उसको specify करते हैं हम उन्हीं की से अगर मुझे फाइल को open करना है तो करने के लिए मतलब क seinem आलरी कुछ राइट किया गिया है उस फायल के एंड में अगर मुझे और कुछ एक्स्ट्रा ईइड करना है तो उसके लिए को उपन करना है तो उसके लिए यूज करेंगे नियुक्त करेंगे इसके बाद अगर मुझे फाइल को एपेंड मोर में एड़ करना है जो कि अपरेशन करीगा बौथ और यहां सकते थे पर यहां पर न करने के बाद उसके बाद जो डाटा है वहां पर राइटिंग उपरेशण कर करेगा रिड करनी की फेसिलिटी हमें प्रोवाइड करेगा अगर ऐसा फेसिलिटी हम यूज करना चाहते हैं एक फाइल में तो उसके लिए उसके बाद अगर हम बाइनरी मोड में फाइल को उपन करना चाहते हैं तो उसको देखना चाहते हैं तो उस उसके बाद अगर हम चाहते हैं कि अगर हम ऐसा चाहते हैं तो इसके लिए करेंगे इसको और अगर हम चाहते हैं कि फाइल ओपन सब्सक्राइल और यह लिए हम उसके लिए इस पटिकुलर ओप टो इसको उप्टर टाइब व है कंद सब्सक्राइब करना चाहते हैं उसी कर रहा का मोड हम यूज कर सकते हैं जब भी हमें फाइल को ओपन करते हैं या फिर क्रियेट करते हैं तो ओके तो इन C++ we can use two modes simultaneously with the help of our operator C++ हमें allow करता है एक फाइल को जब भी हम open करते हैं वहाँ पे दो modes simultaneously use करने के लिए मतलब एक particular file को मैं open कर रहा हूं तो उसको मैं इन्पुट ऑपरेशन के लिए यूज कर सकता हूं और आउट्पुट ऑपरेशन के लिए यूज कर सकता हूं एक ताइम more than one operation करने के लिए फाइल को open कर सकते हैं उसी प्लस प्लस हमें allow करता है more than one mode simultaneously by using our operator एक फाइल को open करते वक्त यूज करने के लिए जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे iOS out and iOS in दो मोड मैंने यूज किया है simultaneously by using our operator ओके तो एक सिंपल प्रोग्राम देखते हैं को open करने का c++ प्रोग्राम के दून कैसे क् motor कर सकते हैं जैसे कि कोई बी c++ प्रोग्राम अना शुरू करते हैं जैसे इंप्र प्रीो्सेसर से यहूज फ्त्रीम है फ्रसंग करना है उसके बास जब कि हमें प्रोग्राम में लिंक किया, upstream file को, upstream file को link करने के बाद, फिर upstream file के upstream class को यूज़ करके, मैंने यहाँ पर create किया एक object, object का नाम मैंने दिया file name, उस object name को use करके हम क्या करेंगे, उस particular class के open function को call करेंगे, open function को call करेंगे, क्या create करने के लिए, sks file, इस नाम से एक फाइल को create करने के लिए इस फाइल का मोर क्या है iOS आउट मतलब इस फाइल में हम future में राइटिंग operation कॉप हम कर सकते हैं जिस फाइल में हम क्या कर सकते हैं डाटा को store करके रख सकते हैं तो यहाँ पर यह जो single sentence हमने लेखा यह single sentence यहां पर फाइल को create कर रहा है तो यहां पर हमने open function use करके किया कि sks file नाम का एक file हमने create किया ओके file create करने के बाद see out statement use करके मैंने यहां पर message दिखाया file created successfully उसके बाद file तो हमने create कर दिया file create होने के बाद अगर उसमें कुछ writing operation हम पॉपम करना चाहते है writing operation पॉपम कर सकते हैं file में data को store करके रख सकते हैं उसके बाद जबकि हम यहां पर सिर्फ file कैसे open कर सकते हैं उसके बारे में पढ़ने तो यहां पर राइटिंग operation के बारे में कुछ भी बताया नहीं गया है जब हम आगे पढ़ेंगे writing operation के के बारे में तब हम देखेंगे कि फाइल को open करने के बाद उसमें करने के बाद आप यहां पे देख सकते हो sks file नाम का एक file यहां पे create हो गया है तो ऐसे आप करके देख सकते हो आप कोई भी ऐसे की सी प्लस प्लस प्रोग्राम जिसमें आप लिखके रन कर सकते हो वहां पे ऐसे सिंपल प्रोग्राम लिखके आप खुद देख सकते हो file कैसे open होता है यह फिर create होता है तो यह तो हमने देखा कि फाइल हम कैसे open कर सकते हैं उसके बाद हम देखेंगे कि how to close a file in C++ C++ में हम एक फाइल को क्लोज कैसे कर सकते हैं तो जब हम एक C++ प्लस प्रोग्राम को टर्मिनेट करते हैं जब एक C++ प्रोग्राम को हम क्लोज करते हैं तो आटोमेटिकली वह क्या करता है जितना भी वह memory space reserve क्या होता है सारे stream के लिए सारा memory space वो plus कर देता है plus कर देता है मतलब क्या सारे memory spaces को फ्री कर देता है फिर रिमोब कर देता है ओके रिलीस कर देता है ताकि उसको बात की कोई भी काम में हमारे memory को हम यूज कर सकें ओके वही लिखाए वह एक C++ प्रोग्राम जब XC++ program terminate होता है या फिर close होता है it automatically plusses all the streams. जितने भी stream हम बहुँ हम हापे use करते हैं चाहे वो input stream हो, output stream हो वो सारे के सारे को वो क्या करता है automatically plus कर देता है फिर release कर देता है and release all the allocated memory और उन streams के दोरह allocate किया गया memory को वो release कर देता है फिर free कर देता है and close all the open files और जितने भी files हमने program में open किये थे सारे files को वो automatically close कर लेता है ओके, but it is always a good practice that a programmer should close all the open files before program termination program जब हम terminate करेंगे या फिर close करेंगे तब तो automatically जितने भी files हमने open किये थे वो close हो जाएगा, ओके बट ये एक अच्छा habit है कि programmer खुद ही program को terminate करने से पहले सारे files को close करें जितने files programmer ने खुद से अपने से open किया था जैसे कि computer को आप चलाते हो तो computer में जितने भी आपने applications open किये हैं उसको बिना close कि अगर आप क्या करते हो अपने computer को off कर देते हो तो सारे files automatically close हो जाएगे वहाँ पर हमारा computer का processing speed धिरे-दिरे slow हो जाएगा अगर हम regularly ऐसा करने लगेंगे तो तो इसे लिए ये अच्छा habit है कि हम क्या करें computer में सारे applications को पहले close करें फिर computer को close करें वैसे ही एक program जब हम terminate करते हैं तो सारे files automatically close तो हो जाएगे बट ये अच्छा habit है कि program को terminate करने से पहले सारे files को हम खुद close करने पहले उसके बाद program को terminate करें तो सारे files को close करने के लिए सारे open file को close करने के लिए हम यूज़ करते हैं जिस function उस function को हम बोलते हैं close function ओके तो syntax क्या है close function का close function, upstream, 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 upstream सारे classes में available है इन तीनों में से किसी भी class के object को यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं close function को call कर सकते हैं program में एक particular open file को close करने के लिए तो program में देखते हैं तो जैसे कि थोड़ी देर पहले हमने देखा upstream class का object यूज़ करके हमने file को open किया फाइल को ऑपरेशन करने के बाद करने के बाद हम पुछ writing operation यूज़रकों करने के बाद हम का काम खतम होने के बाद फाइल को cutlose करना चाहते हैं तो इस particular class के object को यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं उस particular close function के through file को close कर सकते हैं और यहां पर फाइल जब close हो जाएगा उसके बाद हम easily program को terminate या फिर close कर सकते हैं तो यह अच्छा एविट है कोई भी program अगर हम लिखते हैं C++ में file को open करके कुछ भी operation पॉपम करते हैं जब भी file का काम खतम होता है तो file को वहां पर close करना ज़रूरी है ताकि program हमारा properly काम कर सकें तो आज की class में हमने देखा कि हम एक file कैसे open कर सकते हैं by using open function और एक file को कैसे हम close कर सकते हैं by using close function जिसके बारे में आज के class में हमने discuss किया तो next class में हम discuss करेंगे ऐसा और कुछ topics के बारे में आज के लिए इतना ही थेंक यू